जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? यह बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी सबका कल्याण करेंगी। दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे कि कुछ ही समय के बाद या कुछ ही पल के बाद चंद्रग्रहण लगने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज यानी कार्तिक पूर्णिमा के दिन साल का दूसरा और अंतिम चंद्र ग्रहण लगने जा रहा है। तो आज के इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे कि चंद्र ग्रहण लगने का सही समय क्या होगा, यानी कि चंद्र ग्रहण कब से शुरू होगा और कब समाप्त होगा। साथ ही साथ अगर आप अपने शहर का चंद्र ग्रहण का समय जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में अपने शहर का नाम लिखें, मैं आपको वहां के चंद्र ग्रहण का सही समय बताऊंगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। आपको बता दें कि 19 नवंबर यानी कि आज शुक्रवार के दिन कार्तिक पूर्णिमा है और कार्तिक पूर्णिमा के दिन कुछ ही पलों में चंद्र ग्रहण लगने वाला है। यह चंद्रग्रहण वृषभ राशि और कृत्तिका नक्षत्र में लगेगा। हालांकि यह चंद्रग्रहण आंशिक होगा, यह पूर्ण चंद्रग्रहण नहीं होगा, लेकिन यह चंद्रग्रहण बहुत लंबा रहने वाला है। कहाँ कहाँ दिखाई देगा तो इसकी बात करते हैं तो यह चंद्रग्रहण भारत के पूर्वोत्तर इलाकों में दिखाई देगा, से अरुणाचल प्रदेश और असम के कुछ हिस्सों में देखा जा सकेगा। इसके अलावा यह उत्तर और दक्षिण अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, पूर्वी एशिया और प्रशांत महासागर के क्षेत्रों में भी देखा जा सकेगा। अब चलिए जानते हैं चंद्र ग्रहण लगने का या चंद्र ग्रहण शुरू होने का सही समय क्या है। तो साल का दूसरा व अंतिम चंद्र ग्रहण आज 19 नवंबर 2021 शुक्रवार के दिन भारतीय समय अनुसार सुबह ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट से शुरू हो जाएगा और इसकी समाप्ति संध्या समय में पाँच बजकर तैंतीस मिनट पे होगी। बात करें ग्रहण के दौरान क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। चूंकि यह चंद्र ग्रहण का सूतक मान्य नहीं माना चूंकि यह चंद्र ग्रहण का सूतक मान्य नहीं था, लेकिन शास्त्रों की माने तो किसी भी ग्रहण काल के समय लगातार मंत्रों का जाप अवश्य करना चाहिए। ग्रहण लगने से पहले खाने पीने की चीज़ों में तुलसी का पत्ता अवश्य डाल लेना चाहिए। ग्रहण समाप्त होने के बाद तुलसी का पत्ता निकालकर फेंक दे और पूरे घर में गंगाजल का छिड़काव कर घर की शुद्धिकरण कर ले। ग्रहण उपरांत स्नान अवश्य करें तथा दान स्वरूप कुछ जरूर निकालें। बात करें ग्रहण काल के दौरान क्या नहीं करना चाहिए। यात्रा करने से बचें। किसी मंदिर में प्रवेश करने की अनुमति नहीं होती है, इसलिए ग्रहण काल में किसी भी मंदिर में प्रवेश ना करें। घर के मंदिर के कपाट बंद कर दें। ग्रहण काल में न तो भोजन पकाना चाहिए और न ही ग्रहण करना चाहिए। हालांकि शास्त्रों में बीमार, बूढ़े और बच्चों को इसकी कोई मनाही नहीं है। ग्रहण के दौरान गर्भवती महिलाओं को घर पर ही रहना चाहिए। साथ ही साथ पूरे चंद्र ग्रहण के दौरान अपने पास एक नारियल अवश्य रखना चाहिए।
गर्भवती महिलाओं को ग्रहण के दौरान हाथ पैर मोड़कर नहीं बैठना चाहिए और ना ही सोना चाहिए। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स।